हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 3 November 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 3 November 2023 के Daily Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, किस राज्य के 10 वर्षीय विहान तलिया को wildlife photographer of the year पुरस्कार दिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी कर्नाटक। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है कर्नाटक राज्य के विहान तलिया, जिनकी उम्र 10 वर्ष है और इन्हीं को wildlife photographer of the year पुरस्कार दिया गया है। बेंगलुरु के 10 वर्षीय प्रतिभाशाली विहान तलिया विकास ने प्रसिद्ध wildlife photographer of the year प्रतियोगिता में 10 वर्ष और उसमें उससे कम श्रेणी में शीर्ष पुरस्कार प्राप्त किया है। अब कर्नाटक जो राज्य है इसकी राजधानी बेंगलुरु है। मुख्यमंत्री है कर्नाटक के सिद्धारमैया और राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगरतला अखौरा रेल प्रोजेक्ट भारत और किस देश से संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बांग्लादेश। तो अगरतला अखौरा रेल प्रोजेक्ट अपने देश भारत और बांग्लादेश से संबंधित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री जी ने 3 डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का वर्चुअली उद्घाटन किया। इसमें भारत बांग्लादेश को जोड़ने वाली 2 रेल परियोजनाएं Akhaura Agartala cross border rail link, Mongla port rail line और एक mega power plant Maitree super thermal power plant की यूनिट सेकंड शामिल है। अब बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा है बांग्लादेशी टका और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा में 37वें राष्ट्रीय खेलों में महिलाओं की 20 किलोमीटर रेस वॉक में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी प्रियंका गोस्वामी। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं प्रियंका गोस्वामी और इन्होंने गोवा में 37वें राष्ट्रीय खेलों में महिलाओं की 20 किलोमीटर रेस वॉक में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है।
गोवा में चल रहे सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में महाराष्ट्र के तेजस अशोक सिरसे ने पुरुषों की 110 मीटर बाधा दौड़ में इन खेलों का नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड कायम करके अभूतपूर्व उपलब्धि हासिल की है। उन्होंने 13.8 सेकंड में यह रिकॉर्ड बनाया। वहीं उत्तर प्रदेश की प्रियंका गोस्वामी ने महिलाओं की 20 किलोमीटर रेस वॉक स्पर्धा 1 घंटा 36 मिनट 35 सेकंड में पूरी की और इसमें राष्ट्रीय खेलों का नया कीर्तिमान स्थापित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही के एक अध्ययन के अनुसार किस भारतीय राज्य में देश में कैंसर की घटना दर सबसे अधिक है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए मिजोरम। तो हाल ही के एक अध्ययन के अनुसार भारतीय राज्य मिजोरम में कैंसर की घटना दर सबसे अधिक है। देश का दूसरा सबसे कम आबादी वाला राज्य होने के बावजूद मिजोरम में भारत में कैंसर की घटना दर सबसे अधिक है। 18 साल के रुझान अध्ययन के नवीनतम साक्ष्य से पता चला है कि मिजोरम में कैंसर की घटना और मृत्यु दर में लगातार वृद्धि हो रही है। अब मिजोरम जो राज्य है इसकी राजधानी आइजोल है। मुख्यमंत्री है यहाँ के जोरमथांगा और मिजोरम के राज्यपाल हैं डॉक्टर हरि बाबू कंभमपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में होस्टाइल एक्टिविटी वॉच कर्नेल प्रणाली शुरू की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए कर्नाटक। तो कर्नाटक राज्य में होस्टाइल एक्टिविटी वॉच कर्नेल प्रणाली शुरू की गई है। यह क्लाउड आधारित सूचना प्रबंधन प्रणाली है जिसे वन्यजीव अपराध, वन्यजीव अपराधियों और वन्यजीव मृत्यु दर के परस्पर जुड़े डेटाबेस को प्रबंधित करने के लिए डिजाइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा किस शहर को भारत का पहला साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी कोझिकोड को। तो यूनेस्को द्वारा केरल राज्य के कोझिकोड शहर को भारत का पहला साहित्य का शहर बनाने की घोषणा की गई है। 31 अक्टूबर को मनाए गए विश्व शहर दिवस पर केरल में स्थित शहर कोझिकोड को साहित्य के शहर का खिताब दिया गया है और यह गौरव प्राप्त करने वाला भारत का पहला शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत किस राज्य के बेलगावी में महिला बाजार प्रस्तुत किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी कर्नाटक। तो स्मार्ट सिटी मिशन के तहत कर्नाटक राज्य के बेलगावी में महिला बाजार प्रस्तुत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए वानखेड़े स्टेडियम। तो वानखेड़े स्टेडियम जो कि ये मुंबई में है उसमें सचिन तेंदुलकर जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया है।
इस प्रतिमा का निर्माण महाराष्ट्र राज्य के अहमद अहमदनगर के चित्रकार मूर्तिकार प्रमोद कांबले ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महिला क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी चमारी अटापट्टा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है श्रीलंका देश की क्रिकेटर चमारी अटापट्टा और इन्हीं को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलिस्कोका नामक कोकीन के लिए एक नया टीका किस देश ने विकसित किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी ब्राज़ील। तो कैलिस्कोका नामक कोकीन के लिए एक नया टीका ब्राज़ील देश ने विकसित किया है। कोकीन के उपचार के लिए ब्राज़ील के वैज्ञानिकों ने कैलिक्स कोका नामक कोकीन के लिए टीका विकसित किया है। यह टीका शरीर में प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया उत्पन्न करके कोकीन के प्रभाव को कम करता है। कोकीन एक नशे की लत लगाने वाली उत्तेजक ड्रग है जो कोका पौधे की पत्तियों से बनाई जाती है। अब ब्राज़ील जो देश है इसकी राजधानी ब्रासीलिया है। ब्राज़ील की मुद्रा है ब्राज़ीली रियाल और ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं Luiz Inacio Lula da Silva. Next question है, सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2023 का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 30 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक। तो सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2023 का आयोजन 30 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक किया जा रहा है। देश में 30 अक्टूबर से 5 नवंबर तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जा रहा है और इस सप्ताह का आयोजन केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा किया जा रहा है और इसकी थीम भ्रष्टाचार का विरोध करें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहे हैं। इसका उद्देश्य सार्वजनिक जीवन में सत्यनिष्ठा और नैतिकता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। केंद्रीय सतर्कता आयोग भारत सरकार के विभिन्न विभागों के अधिकारियों, कर्मचारियों से संबंधित भ्रष्टाचार नियंत्रण की सर्वोच्च संस्था है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सभा ने गाजा प्रस्ताव को मंजूरी दी, यह प्रस्ताव किस देश द्वारा तैयार किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए जॉर्डन। तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सभा ने गाजा प्रस्ताव को मंजूरी दी है, यह प्रस्ताव जॉर्डन देश द्वारा तैयार किया गया है। अक्टूबर 2023 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने गाजा प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और इसका उद्देश्य गाजा में नागरिकों की सुरक्षा और कानूनी और मानवीय दायित्वों को कायम करना रखना है। जॉर्डन की राजधानी अम्मान है। जॉर्डन देश की मुद्रा है जॉर्डनियन दिनार और जॉर्डन के प्रधानमंत्री हैं बिशार खसावने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु अनुसंधान रिएक्टर स्थापित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी बोलीविया। तो हाल ही में बोलीविया देश में दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु अनुसंधान रिएक्टर स्थापित किया जाएगा। दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु अनुसंधान रिएक्टर बोलीविया में स्थापित किया गया है। यह अनुसंधान रिएक्टर समुद्र तल से 4000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और इसकी स्थापना रोसाटॉम कंपनी द्वारा की गई है। बोलीविया जो देश है इसकी राजधानी लापाज, बोलीविया की मुद्रा है बोलीवियाई बोलीवियानो और यहाँ के राष्ट्रपति हैं लुइस आर्से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा का छठा सत्र कहाँ शुरू हुआ है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा का छठा सत्र नई दिल्ली में शुरू हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की छठी सभा का आयोजन 30 अक्टूबर से लेकर 2 November 2023 तक नई दिल्ली में किया गया है। सबसे महत्वपूर्ण योगदान के रूप में आईएसए उन देशों में निवेश लाना चाहता है जिन्हें ऊर्जा तक पहुंच की आवश्यकता है और इस वर्ष सौर ऊर्जा में 380 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश होने की उम्मीद है। इंटर अपना 15 में मुख्यालय है इसका गुरुग्राम हरियाणा में और इसका अध्यक्ष है अपना देश भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 के 108 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए चौंसठवां। तो ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 के 108 देशों में भारत को चौंसठवां स्थान मिला है। पिछले वर्ष भारत इस सूची में उनचासवें नंबर पर था, लेकिन इस बार भारत की रैंकिंग घटकर चौंसठ हो गई है। अब कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी महेंद्र सिंह धोनी। तो हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी को बनाया है और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी को आठवीं बार बैलोन डी और पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।